नमस्कार साथियों, UpscMaster में आपका स्वागत है। मित्रों, इस विडीओ में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे अलाउद्दीन ख़िलजी के बारे में, जिसका शासनकाल बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक रहा। अलाउद्दीन ख़िलजी अपने चाचा जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर सल्तनत का सुल्तान बना था। इसने बलबन के लाल किले में अपना राज्याभिषेक कराया था। इस विडीओ में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे अलाउद्दीन ख़िलजी के सुल्तान बनने का आरंभिक दौर कैसा था, इसकी योजनाएं किस प्रकार की रही, इसके शासनकाल में विद्रोह कौन-कौन से हुए, इसने किस भू राजस्व सुधारों को लागू किया और इसके द्वारा चलाई गई बाजार नियंत्रण प्रणाली क्या थी, इसने सैन्य सुधार किए और उन सैन्य सुधारों के बल पर जो विजय अभियान किए और विजय अभियानों के द्वारा दिल्ली सल्तनत का जो विस्तार किया वो किस प्रकार का था और मंगोल आक्रमण जो रहे वो किस प्रकार के रहे। अलाउद्दीन ख़िलजी का मूल नाम अली गुरसास्प था। इसके पिता का नाम शहाबुद्दीन मसूद खिलजी था, जो बलबन के यहाँ नौकरी किया करते थे। इसकी चार पत्नियां रही। मलिक जहां जो जलालुद्दीन की पुत्री थी, महरू जो अल्फत खां गुजरात में जो सैनिक इसका हुआ करता था उसकी पुत्री थी, कमला देवी हम आगे चर्चा करेंगे रायकरण बघेल की पत्नी थी, और झत्यापाली इसकी चौथी पत्नी थी, रामचंद्र देव की पुत्री। मलिका ए जहां इसकी सबसे प्रिय पत्नी थी और जब इस पत्नी से यह रुष्ट हो गया तो कमला देवी इसकी दूसरी सबसे प्रिय पत्नी रही। अलाउद्दीन ख़िलजी एक निरंकुश शासक था और राज्य की नीति में धर्म का हस्तक्षेप स्वीकार नहीं करता था। ऐसा करने वाला यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। यह ऐसा सुल्तान था जो महानता के करीब तक पहुंचा परंतु महान नहीं कहलाया। इसलिए इतिहासकारों ने इसकी तुलना फ्रांस के शासक लुई चौदहवें से की है। शासन चलाने के लिए इसने बयाना के काजी मुगुसुद्दीन को बुलाया और उनसे पूछा कि मौलाना, हिंदुओं के साथ कैसा बर्ताव किया जाए। तब काजी मुगसुद्दीन का कहना था कि यदि सुल्तान हिंदुओं से चांदी मांगे तो उन्हें सोना देने के लिए तैयार रहना चाहिए। अर्थात सुल्तान को हिंदुओं के साथ कठोरतापूर्वक पेश आना चाहिए, अर्थात हिंदुओं पर कठोरतापूर्वक शासन करना चाहिए। तब अलाउद्दीन ख़िलजी ने पूछा कि काजी साहब, तनख्वाह कितनी लोगे? तब काजी का कहना था कि एक घुड़सवार सैनिक को तुम जितना वेतन देते हो उसका एक हजार गुना वेतन लूँगा, तब जाकर तुम्हें शासन चलाने के लिए दूंगा। तब अलाउद्दीन ख़िलजी ने विदाई भेंट देते हुए कहा कि मौलाना साहब, ना तो मैं पढ़ा लिखा हूँ और ना ही मैंने कोई धर्म ग्रंथ पढ़ा है। राज्य के हित व कल्याण के लिए मुझे जो भी उचित लगता है वही करता हूँ, चाहे शरीयत मुझे इसकी अनुमति देती है अथवा नहीं। मैं यह भी नहीं जानता कि क़यामत के दिन अल्लाह मुझे क्या सजा देगा।
अलाउद्दीन ख़िलजी ने सबसे पहले विश्व विजय करने की योजना बनाई और इसी के साथ इसने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की। इसके प्रमुख सलाहकार उस दौरान दिल्ली के कोतवाल अलाउल मुल्क हुआ करते थे। अलाउल मुल्क ने अलाउद्दीन ख़िलजी को कहा कि आपकी योजना निरर्थक है, क्योंकि आप विश्व विजय कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपके पास सिकंदर के गुरु अरस्तु जैसा कोई गुरु ही नहीं है। अलाउद्दीन ने विश्व विजय करने का योजना को त्याग दिया। तब अलाउद्दीन ने नया धर्म चलाने की योजना बनाई, जिसे भी अलाउल मुल्क ने निरर्थक कह दिया और कहा कि धर्म चलाना पैगंबरों का काम है, सुल्तानों का नहीं। तत्पश्चात अलाउद्दीन ख़िलजी ने इस योजना को भी त्याग दिया। इसके बाद इसने साम्राज्य विस्तार की योजना बनाई कि वो यहीं सल्तनत का विस्तार करेगा। अलाउद्दीन ख़िलजी के शासनकाल में चार विद्रोह हुए। इन चारों का सफलतापूर्वक दमन भी कर दिया गया। सबसे पहला विद्रोह हुआ बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। नवीन मुसलमानों ने गुजरात अभियान से प्राप्त लूट के माल के बंटवारे को आधार बनाते हुए विद्रोह कर दिया। कारण क्या था कि शरीयत के मुताबिक लूट के माल का चार बटा पाँच हिस्सा सैनिकों को प्राप्त होना था और एक बटा पाँच हिस्सा सल्तनत के राजकोष में जमा होना था। अलाउद्दीन ख़िलजी ने इसको नकारा। इसने एक बटा पाँच भाग सैनिकों को दिया और चार बटा पाँच भाग सल्तनत के कोष में जमा कर दिया। तो जो मंगोली मुस्लिम थे इन्होंने विद्रोह कर दिया और जाकर रणथंभौर के शासक हटी हम्मीर या हम्मीर देव की शरण में चले गए। और जब अलाउद्दीन ख़िलजी रणथंभौर अभियान में व्यस्त था तब अलाउद्दीन के भतीजे अकत खान ने विद्रोह कर दिया, जिसको भी दबा दिया गया। तेरह सौ एक में कोतवाल अलाउल मुल्क की मृत्यु हो गई थी और हाजी मौला दिल्ली का कोतवाल बनना चाहता था, परंतु अलाउद्दीन ख़िलजी ने तिमिरजी को दिल्ली का कोतवाल बना दिया था। जैसे ही सुल्तान रणथंभौर अभियान पर निकला, हाजी मौला ने विद्रोह कर दिया और अलवी, जो इल्तुतमिश की पुत्री का पुत्र हुआ करता था, उसे सुल्तान घोषित कर दिया। सात दिन के लिए सल्तनत का सुल्तान अलवी रहा। हालांकि बाद में सुल्तान अलाउद्दीन ख़िलजी के एक प्रमुख सहयोगी हमीमुद्दीन ने इस विद्रोह को दबा दिया। तो पेपर में यह प्रश्न पूछा भी गया है कि किस सुल्तान के समय सल्तनत का ताज सात दिन के लिए उसके अधिकार में नहीं था, तो अलाउद्दीन ख़िलजी। हाजी मौला ने विद्रोह किया था और अलवी को सुल्तान घोषित कर दिया था। सात दिन के लिए यह सुल्तान रहा था। इसके बाद चौथा विद्रोह मलिक उमर, जो बदायूं के इक़्तिदार थे, और मंगू खां जो अवध के थे, उन्होंने भी विद्रोह किया था, जिसे भी सुल्तान द्वारा आसानी से दबा दिया गया था।
इन विद्रोह के पश्चात सुल्तान चार निष्कर्षों पर पहुंचा था। पहला निष्कर्ष था कि सुल्तान जनता के दैनिक कार्यों से अनभिज्ञ रहता है। सुल्तान यह नहीं जानता कि जनता क्या क्या कार्य करती है। दूसरा, अमीर और राज्य कर्मचारियों के पास इतना धन हो गया है कि उनको विद्रोह करना बहुत आसान लगता है, उनका दिमाग विद्रोह करने में ही लग रहा है। और तीसरा, सल्तनत में लोग शराब की दावतें करते हैं और इकट्ठे होते हैं और ऐसा करने में उन्हें विद्रोह करने का मौका मिलता है। जब टोली बनाते हैं तो सल्तनत के खिलाफ षड्यंत्र करते हैं। और चौथा कि जब सरदार आपस में वैवाहिक संबंध बनाते हैं तो ऐसे मौक़ों पर भी इकट्ठा लोग विद्रोह करने की सोचते हैं। तो इन चारों निष्कर्षों के सुल्तान ने चार समाधान निकाले। पहला समाधान था कि सुल्तान को यह ज़रूरी है कि जनता के दैनिक कार्यों से परिचित हो, इसलिए इसने गुप्तचर विभाग का गठन किया और ऐसा करने वाला यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। हालांकि गुप्तचर गठित किए थे सांगठनिक स्तर पर बलबन ने, परंतु एक विभाग के रूप में उनको गठित किया सबसे पहले Alauddin Khilji ने। इसने जगह जगह मुहंसिफ, मुखबिर या नियुक्त किए और इस विभाग का प्रमुख बरीद ए मुमालिक भी नियुक्त किया। इसने दूसरा यह समाधान निकाला कि धनी व्यक्तियों की संपत्ति को छीनने के आदेश दे दिए। इसके अलावा अवैध कब्जे की जो भूमियां थी लोगों के पास उनको भी छीन लिया। इनको छीनने का प्रयास कभी बलबन ने भी किया था, परंतु बलबन असफल रहा था। ये अवैध भूमियां थी जैसे मिल्क जो राज्य द्वारा प्रदत्त भूमि थी, वक्फ जो धर्म के आधार पर लोगों को भूमियां प्रदान की जाती थी, इनाम जो पुरस्कार के रूप में सल्तनत द्वारा भूमि प्रदान की जाती थी। ऐसा करने के बाद जो खराज भूमि थी, अर्थात सल्तनत के सीधे अधिकार क्षेत्र में जो भूमि जिससे सल्तनत को ही भूराजस्व प्राप्त हो, खराज भूमि की जो सीमा थी वो सबसे ज़्यादा हो गई थी। तीसरा सुल्तान ने किया कि मद्य निषेध कर दिया और जुआ खेलने वाली गोष्ठियों पर भी प्रतिबंध लगा दिया। हालांकि बाद में सुल्तान ने कहा कि वह दिल्ली से 20-25 किलोमीटर दूर जाकर मद्यपान कर सकते हैं या एकांत में बैठकर शराब पी सकते हैं। इसने अमीरों के मेल मिलाप पर भी प्रतिबंध लगा दिया और यह आदेश जारी किया कि कोई भी अमीर वैवाहिक संबंध तभी बना पाएगा जब वह सुल्तान से अनुमति लेगा। खिलजी ने साम्राज्य विस्तार की योजना बनाई थी, जिसके लिए सल्तनत के पास एक मजबूत कोष का होना आवश्यक था और इसी मजबूत कोष को करने के लिए उसने भू राजस्व सुधार किए। इसने मसाहत की नीति को अपनाया। मसाहत मतलब भू राजस्व वसूला पैमाइश के आधार पर। इसने भूमि पैमाइश की इकाई बिस्वा को बनाया और भू राजस्व निर्धारित कर दिया कुल उपज का 50%। साथ ही साथ इसने बिचौलिए का भी दमन कर दिया। ये बिचौलिए होते थे जो गांव में लोगों से कर वसूलते थे और उस कर का कुछ हिस्सा अपने पास रख लिया करते थे और कुछ हिस्सा वो सल्तनत के कोष में जमा कर दिया करते थे। ये सभी खुद मुकद्दम चौधरी हिंदू अनुवांशिक अधिकारी थे। सुल्तान ने इनका जो अनुवांशिक पद था इसे समाप्त कर दिया। अब डायरेक्ट जो है यह राजस्व वसूलने लगा। इसके विषय में बर्नी ने लिखा है अपने ग्रंथ तारीख फिरोजशाही में कि पहले खुद मुकद्दम चौधरी धनी हुआ करते थे, ठाट बाट का जीवन जिया करते थे, घुड़सवारी किया करते थे, शिकार पर भी जाया करते थे। लेकिन जब अलाउद्दीन खिलजी ने इनके विशेषाधिकार समाप्त किए तो इनकी महिलाओं को मुसलमानों के घरों में बर्तन साफ करने के लिए जाना पड़ता था। इसने राजस्व वसूली के लिए दीवान ए मुस्तखराज नाम से एक अलग विभाग की स्थापना की। भू राजस्व वसूली के लिए आमिल, गुमास्ते और मुतसरिफ नियुक्त किए गए। इन वसूलियों की खाता बही बनाई गई जिसका देखरेख करता था पटवारी। खाता बही शब्द का पहली बार प्रयोग यहीं किया गया, जो आप वर्तमान समय में भी देख रहे हैं। इसी खाता बही की ढंग से जांच किया करता था वजीर सर्फ कायनी और शक्ति से इसका परीक्षण किया करता था। सारी रिपोर्ट सुल्तान को भेज दिया जाती थी। भू राजस्व को खराज कहा जाता था। इस काल में भू राजस्व दरें संभवतः सबसे ज़्यादा थी। इसके अलावा दो प्रकार के कर भी अन्य वसूले जाते थे। पहला कर था घरी कर, अर्थात घरों पर लगने वाला कर या चूल्हों पर लगने वाला कर, और दूसरा कर था चरी कर, अर्थात चारागाहों पर लगने वाला कर, जो हिंदुओं पर लिया जाता था उनकी कुल आय का दस प्रतिशत और मुस्लिमों से लिया जाता था उनकी कुल आय का पाँच प्रतिशत। अलाउद्दीन खिलजी सर्वाधिक कर, कर वसूलने वाला सुल्तान था और इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि यह कुल आय का सत्तर से अस्सी प्रतिशत कर वसूल लिया करता था। सल्तनत को विस्तार रूप देने के लिए इसने एक विशाल सेना का गठन किया था। विशाल सेना को समय पर रसद सामग्री की आपूर्ति हो, उनके परिवार अपना ढंग से जीवन जी पाए, इसके लिए उसने बाजार नियंत्रण प्रणाली की शुरुआत की थी और बाजार को तीन भागों में बांटा था। पहला था खाद्यान्न बाजार, जिसको मंडी कहा जाता था। दूसरा था वस्त्र व अन्य कीमती वस्तुओं का बाजार, जिसको सराय अदल भी कहा जाता था, और तीसरा था मवेशियों, घोड़ों और दास दासियों का बाजार। मंडी में खाद्यान्न की आपूर्ति पर बल दिया गया। किसानों को दस मन से ज़्यादा अनाज रखने की अनुमति नहीं थी। अकाल के समय पीडीएस या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली भी शुरू की गई और ऐसा करने वाला यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। सराय अदल में व्यापारी इकरारनामे पर हस्ताक्षर करता था। वह निश्चित मात्रा में ही वस्तु तय कीमत पर बेचता था। व्यापारियों को अग्रिम भुगतान किए गए कि वह महंगे वस्त्र बाहर से लाकर सरकारी कीमतों पर बेचे। मतलब अलाउद्दीन खिलजी व्यापारियों को सब्सिडी दिया करता था कि वो महंगे सामान खरीदें और जो सल्तनत दाम निश्चित कर रही है उस दामों के आधार पर ही वस्तुओं को बेचे। गुणवत्ता के आधार पर मवेशियों, घोड़ों और दासों के भी दाम निश्चित किए गए थे। इन दाम के अलावा कोई भी व्यापारी ज़्यादा दाम वसूल ही नहीं करता था। खाद्यान्न बाजार का जो रजिस्ट्रेशन था वो कोई भी व्यापारी सहनाए मंडी के पास करवाता था। उसके जो मापतोल थे वो नाजिर नाम का अधिकारी किया करता था। साथ ही साथ जो इकरारनामा है वह भी परवाना नवीस द्वारा जारी किया जाता था और यहाँ भी नाजिर या नापतोल अधिकारी की नियुक्ति की गई थी। पारदर्शिता के लिए बरीद नियुक्त किए गए थे। वो जगह जगह दुकानों पर जाकर सामान लिया करते थे और यदि कोई भी दुकानदार या व्यापारी निर्धारित दाम से अधिक दाम वसूल लिया करता था तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाती थी। जियाउद्दीन बर्नी उल्लेख करता है कि महंगी दासी को लेने से पहले हजार बार कोई भी व्यक्ति सोचता था, क्योंकि जगह जगह बरीद नियुक्त किए गए थे और इस सारी बाजार व्यवस्था का प्रधान दीवान रियासत हुआ करता था। खिलजी ने सैन्य सुधार भी किए। इसने सबसे पहले इक्ता व्यवस्था को समाप्त किया। इक्ता थी कि जगह जगह सल्तनत को कुछ क्षेत्रों में बांट दिया गया था, वहाँ इक्तदारों की नियुक्तियाँ की गई थी। वो इक्तदार लोगों से टैक्स वसूलते थे और उसका कुछ हिस्सा सल्तनत को दिया करते थे। इसके बदले वो सल्तनत को अपनी सेना दिया करते थे। परंतु ये सेनाएं सल्तनत के प्रति स्वामी भक्ति न प्रकट कर इक्तदारों के प्रति स्वामी भक्ति प्रकट करती थी और यही सुल्तानों की पराजय का कारण हुआ करती थी। इसने इक्ता व्यवस्था को समाप्त किया और इसके स्थान पर अस्थायी सेना का गठन किया। ऐसा करने वाला भी यह प्रथम सुल्तान था। इसने सैनिकों की सीधी भर्ती शुरू की। कंप्लीटली परीक्षण होता था और उसके बाद ही सैनिकों को नियुक्त किया जाता था, जिन्हें मुरत्तब कहा जाता था। सैनिकों को नगद वेतन देने वाला भी यह सल्तनत का पहला सुल्तान था। इसने नियुक्ति के साथ ही छः महीने का अग्रिम वेतन सैनिकों को प्रदान कर दिया था। इससे पूर्व सभी सुल्तान भूमि का एक टुकड़ा सैनिकों को दिया करते थे। Alauddin Khilji ने सैनिकों का हुलिया रखने और घोड़ों को दागने की प्रथा भी शुरू की थी। इसने एक अस्पा और द्वि अस्पा प्रणाली का भी शुरुआत की थी। एक अस्पा सिंह अस्पा की शुरुआत की थी जहांगीर ने, वो हम आगे पढ़ेंगे। एक अस्पा द्वि अस्पा की शुरुआत की थी Alauddin Khilji ने। ये विशेष महत्वपूर्ण है, कई बार पेपर में पूछा जाता है। सैनिकों को खुम्स के चार बटा पाँच भाग के स्थान पर एक बटा पाँच ही दिया। हालांकि इस बात पर नवीन मुसलमान जो मंगोल थे और मंगोलपुरी जिन्होंने बसाई थी, उन्होंने विद्रोह भी किया था और वो हमीर देव की सेना में शामिल भी हो गए थे। उसकी सेना में चार लाख पचहत्तर हजार सैनिक थे, जिसका उल्लेख करता है जियाउद्दीन बर्नी। दस हजार सैनिकों की टुकड़ी को तुमन कहा जाता था।
Alauddin Khilji ने इस व्यापक सैन्य सुधार की बदौलत एक मजबूत सैन्य व्यवस्था का गठन किया और उसके आधार पर ही उत्तरी अभियान किए साम्राज्य विस्तार के लिए और सल्तनत की आय बढ़ाने के लिए दक्षिणी अभियान भी किए। इसका सबसे पहला उत्तरी अभियान था गुजरात व जैसलमेर अभियान। Alauddin Khilji ने उलुग खां व नसरत शाह को गुजरात अभियान के लिए भेजा। यहाँ का शासक उस दौरान रायकर्ण बघेल था। दोनों के मध्य युद्ध हुआ जिसमें उलुग खां व नसरत शाह की विजय हुई। खिलजी ने बघेल की पत्नी कमला देवी से विवाह किया और रायकर्ण बघेल अपनी पुत्री देवल देवी के साथ देवगिरी भाग गया। सोमनाथ मंदिर इसी अभियान के समय दूसरी बार लूटा गया। नसरत शाह जो इसका यहाँ सेनापति था, उसने यहीं मलिक काफूर हजार दिनारी को खरीदा, एक हजार दिनार में, और उसे खरीद कर Alauddin Khilji को सौंप दिया। इसका दूसरा अभियान था रणथंबोर अभियान। Alauddin Khilji ने सबसे पहले उलुग खां व नसरत शाह को भेजा और यहाँ का शासक उस दौरान हम्मीरदेव हुआ करता था। दोनों में युद्ध हुआ और इस युद्ध में हटी हम्मीर की विजय हुई। इसमें नसरत शाह मारा गया। तत्पश्चात अलाउद्दीन स्वयं सेना लेकर रणथंभौर पहुंचा। इस युद्ध में हटी हम्मीर मारा गया और महिलाओं ने पहली बार जौहर व्रत लिया। चित्तौड़ अभियान तेरह सौ तीन ईस्वी Alauddin Khilji ने स्वयं चित्तौड़ पर चढ़ाई की। यहाँ का शासक हुआ करता था रतन सिंह गहलोत और इस विजय में ऐसा कहा जाता है कि धोखे से Alauddin Khilji ने विजय प्राप्त की। रतन सिंह गहलोत मारा गया। अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का नाम बदलकर खिजराबाद कर दिया और अपने पुत्र खिजरा खां को यहाँ का सूबेदार बनाया। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत लिखा है और इसमें यह लिखा है कि पद्मावती या रानी पद्मिनी को प्राप्त करने के लिए Alauddin Khilji ने चित्तौड़ अभियान किया था, परंतु खिलजी से प्राप्त नहीं कर पाया। इस अभियान के दौरान अमीर खुसरो भी इसके साथ था, जिसने चित्तौड़ का किला देखकर कहा था कि हिंदुओं का स्वर्ग सातवें स्वर्ग से भी ऊंचा है। मालवा अभियान किया Alauddin Khilji ने तेरह सौ पाँच ईस्वी में स्वयं किया। यहाँ का शासक था माहलक देव और इस युद्ध में भी Alauddin Khilji की विजय हुई। मालवा का विलय भी सल्तनत में कर लिया गया। इसके बाद जालोर अभियान हुआ तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में। Alauddin Khilji स्वयं गया और यहाँ का शासक था कान्हड़ देव और इस अभियान में भी Alauddin Khilji की विजय हुई और जालोर का विजय सल्तनत में कर लिया गया। यह अंतिम उत्तरी अभियान था। तेरह सौ तीन ईस्वी से ही चित्तौड़ अभियान के साथ Alauddin Khilji दक्षिण अभियान की शुरुआत कर दिया कर दिया था, जिसका प्रमुख नेतृत्व कालांतर में किया मलिक काफूर ने। देखिए, उत्तरी अभियान जो Alauddin Khilji ने किए वो किए अपने साम्राज्य विस्तार के लिए, अर्थात जो भी राज्य जीता उसका सल्तनत में विलय कर लिया। परंतु दक्षिणी अभियान जो किए वह केवल राजस्व प्राप्ति के लिए किए। दक्षिणी में जिस भी राज्य को सुल्तान जीतता था वह राज्य उसकी अधीनता स्वीकार करता था और एक कर की सीमा निर्धारित करता था कि वह प्रत्येक वर्ष इतना रुपया सल्तनत को भेंट करेगा। दौर में तेलंगाना 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी का पहला अभियान था। उलुग खां को यहाँ अपना सेनापति बनाकर अलाउद्दीन खिलजी ने भेजा। यहाँ का शासक प्रताप रुद्रदेव हुआ करता था और सेना जब पहुंची तो काफ़ी थक चुकी थी, क्योंकि सल्तनत से तेलंगाना बहुत दूर था और सेना इतनी थकी हारी थी कि इस युद्ध में प्रताप रुद्रदेव की विजय हुई। उलुग खां को मुंह की खानी पड़ी और वापस लौटना पड़ा। इसके बाद 1305 ईस्वी में देवगिरी अभियान हुआ। इस बार अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को अपना सेनापति नियुक्त किया और अपना प्रतिनिधि बनाकर देवगिरी भेजा। यहाँ का शासक था रामचंद्र देव। दोनों में युद्ध हुआ और रामचंद्र देव की पराजय हुई, मलिक काफूर विजय हुआ। रामचंद्र देव को बंदी बनाकर दिल्ली ले जाया गया, जहां अलाउद्दीन खिलजी ने इसका सारा राज्य से वापस कर दिया और राय राया की उपाधि दी, साथ ही नौसारी का जिला और एक लाख स्वर्ण की मुद्राएं भी दी। जो देवगिरी हुआ करता था वो बिल्कुल सेंटर पॉइंट में था। अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत कूटनीतिक कारणों से इसे सारा राज्य वापस किया था, नौसारी का जिला भी दिया था, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ये मानता था कि अब सेनाएं देवगिरी रहकर दक्षिण के अन्य राज्यों पर विजय करेंगी और ऐसा ही हुआ। हालांकि अमीर खुसरो ने अपनी पुस्तक आशिकी में यह लिखा है कि खिज्र खां देवल देवी को पसंद करता था, इसलिए यह अभियान किया गया था। इस अभियान के पश्चात फिर से 1309 ईस्वी में मलिक काफूर ने तेलंगाना चढ़ाई की। प्रताप रुद्रदेव की राजधानी वारंगल को घेर लिया गया और जब रसद सामग्री की बिल्कुल कमी पड़ गई तो प्रताप रुद्रदेव समझौते के लिए तैयार हुआ। इसमें मलिक काफूर की या अलाउद्दीन खिलजी की विजय हुई। प्रताप रुद्रदेव ने इसी अभियान में कोहिनूर हीरा मलिक काफूर को प्रदान किया, साथ ही अपनी एक सोने की मूर्ति भी मलिक काफूर को प्रदान की। 1311 ईस्वी में पांडे अभियान हुआ। पांडे उस दौरान सबसे दक्षिणी राज्य था। यहाँ सत्ता संघर्ष हो रहा था वीर पांडे व सुंदर पांडे के मध्य। सुंदर पांडे ने अलाउद्दीन खिलजी से सहायता मांगी। तब अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को भेजा, क्योंकि मलिक काफूर उस दौरान दक्षिण में ही था। परंतु मलिक काफूर कभी भी वीर पांडे को नहीं हरा सका, क्योंकि यह गुरिल्ला युद्ध में निपुण था। काफूर वीर पांडे को ढूंढता हुआ रामेश्वरम तक गया, परंतु जब वह वहां नहीं मिला तो रामेश्वरम मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनवाई। इस प्रकार देखा जाए तो पांडे ही एकमात्र ऐसा राज्य था जिसे अलाउद्दीन पराजित नहीं कर सका। 1313 ईस्वी में वहां से लौटते हुए मलिक काफूर ने देवगिरी अभियान फिर से किया, क्योंकि रामचंद्र देव की मृत्यु हो गई थी और इसका पुत्र शंकर देव स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया था और सल्तनत को कर नहीं देना चाहता था। फलस्वरूप मलिक काफूर ने शंकरदेव पर चढ़ाई की। शंकरदेव बुरी तरह पराजित हुआ और देवगिरी का विलय सल्तनत में कर लिया गया। इस प्रकार देवगिरी एकमात्र ऐसा राज्य था जिसका विलय सल्तनत में किया गया। अपनी सूझबूझ के बल पर, जिसमें सैन्य सुधार भी हैं, बाजार व्यवस्था भी है, जिसके विषय में अनेक इतिहासकारों के अनेक मत भी है। जैसे फरिश्ता का यह कहना है कि कि बाजार व्यवस्था सारी सल्तनत में लागू थी, जबकि ज़ियाउद्दीन बर्नी का यह कहना है कि यह व्यवस्था केवल दिल्ली के लिए थी, केवल सैनिकों के लिए थी। तो ऐसे सुधार किए और सल्तनत का विस्तार किया। हालांकि सल्तनत के विस्तार की नींव बलबन ने रख दी थी। अलाउद्दीन ख़िलजी के समय सल्तनत पर सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए, जिनसे निपटने के लिए अलाउद्दीन ख़िलजी ने रक्त व तलवार की नीति अपनाई। बारह सौ सत्तानवे ईस्वी में पहला विद्रोह हुआ दवा खां के नेतृत्व में, जो मंगोली नेता था। नसरत शाह व जफर खां अलाउद्दीन ख़िलजी की तरफ से सेनापति थे और इन दोनों ही सेनापतियों ने यह आक्रमण असफल कर दिया था। बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में सल्दी खां के नेतृत्व में दूसरा मंगोल आक्रमण हुआ था। यहाँ सल्तनत का नेतृत्व कर रहा था जफर खां और इसमें सल्दी खां जो मंगोल नेता था वो मारा गया था। तीसरा मंगोल आक्रमण हुआ था बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कुतुलुज ख्वाजा मंगोलों का नेता बनकर आया था। अलाउद्दीन ख़िलजी ने स्वयं नेतृत्व किया था और साथ में जफर खां भी था। इस युद्ध में जफर खां मारा गया था। जफर खां की मृत्यु के पश्चात सुल्तान ने राहत की सांस ली थी, क्योंकि जफर खां भी बहादुर था और अलाउद्दीन ख़िलजी यह मानता था कि जफर खां उसे मारकर कभी भी सल्तनत का सुल्तान बन सकता है। चौथा आक्रमण हुआ तेरह सौ तीन ईस्वी में तारंगी के नेतृत्व में और तारंगी दिल्ली तक आ पहुंचा था, एकमात्र मंगोली। इस दौरान भी नेतृत्व किया था अलाउद्दीन ख़िलजी ने और सीरी के किले में स्वयं को नज़रबंद कर दिया था। तारंगी कुछ समय तक बाहर मंडराया था और एक माह के पश्चात वापस चला गया था। तेरह सौ पाँच ईस्वी में पांचवा मंगोल आक्रमण हुआ अली बेग व तातार खां के नेतृत्व में। मलिक काफूर और गाजी मलिक ने इस आक्रमण को असफल कर दिया था। और छठा और अंतिम मंगोल आक्रमण हुआ काबुक, इकबाल बंद और ताइबू के नेतृत्व में। मलिक काफूर व गाजी मलिक के नेतृत्व में इस आक्रमण को भी असफल कर दिया गया था। अलाउद्दीन ख़िलजी सल्तनत का पहला ऐसा सुल्तान है जिसने विंध्याचल पर्वत की सीमाओं को पार किया है, या ऐसा पहला तुर्क है जिसने अपनी तलवार के बल पर विंध्याचल पर्वत की सीमाओं को लांघा। साथ ही साथ इसने अपने दरबार में अनेक विद्वान संरक्षण भी प्रदान किया और ऐसा माना जाता है कि चौवालीस विद्वान इसके दरबार में थे। ज़्यादा की हम चर्चा सल्तनतकालीन साहित्यों में, संगीत में करेंगे, पर कुछ मुख्य मुख्य चीज़ें हैं वो आप देख लीजिए। अमीर खुसरो इसका प्रथम दरबारी था और इसे अलाउद्दीन ख़िलजी ने तूती हिंद की उपाधि दी थी। अमीर हसन को भारत का सादी कहा था। रुकनुद्दीन धर्मशास्त्री था।
अरसलान कुवाही इतिहासकार था। कबीरुद्दीन भी इतिहासकार था। तूरमती खातून स्त्री संगीतकारों की प्रधान हुआ करती थी। इसने अनेक उपाधियां भी धारण की थी। सिकंदर सानी, यामिनी उल खिलाफत और खिलाफत उल मोमिनन। विश्व का सुल्तान, युग का विजेता, जनता का चरवाहा और पृथ्वी के शासकों का सुल्तान इसे कहा है अमीर खुसरो ने। तेरह सौ सोलह ईस्वी में Alauddin Khilji को जलोदर रोग हो गया था और इस कारण इसकी मृत्यु हो गई थी और इसे कुतुब परिसर जो जामा मस्जिद दिल्ली में जो है उसके सामने इसे दफना दिया गया था। मुझे आशा है कि Alauddin Khilji के बारे में जो आपके सारे डाउट्स हैं वो इस वीडियो ने क्लियर कर दिए होंगे। यदि फिर भी आपका कोई डाउट्स बचा है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मित्रों, कुछ चीज़ें छूट जाती हैं पर वो मैं अगले वाले वीडियो में कवर कर दूंगा। आपको प्रश्न का उत्तर देना है, Alauddin Khilji के आक्रमणों की तिथि को सही सुमेलित करना है। दोनों स्क्रीन पर लिखी हैं, आप सही का चयन कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।